क्यासे है आप लोग ठीक है अभी आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है 11.1 एक्सरसाइज क्वेशन नमर 3 है क्वेशन नमर 3 में करें कंस्ट्रक्ट एंगल अप फॉल्विंग मेजरमेंट्स 30, 22,5, 15 डिली ठीक है आप पहले 30 का एंगल ट्रॉआ करेंगे और सिंपल स्टेप्स 3- चार स्टेप्स लिखेंगे फिर हम 22,5 का एंगल ट्रॉआ करेंगे फिर स्टेप्स लिखेंगे ठीक है स्टार्ट करते है फस्ट हमा रहेगा क्या है 30 डिली ए फस्ट में हमें ट्रॉआ करने 30 डिली ए ध्यान दीजिए इसके लिए हम क्या करेंगे ये क्रेट ट्रॉआ ड्राव किजिए एक रे ठीक है हमने एक रेट ड्राव किया अब जहन दीजिए हम यहाँ पर क्या करेंगे इस पॉइंट को सेंटर लेते वे एक रेट ड्राव करेंगे ड्राव किजिए उसके बाद इस पॉइंट को सेंटर लेते वे क्या करेंगे एक पॉइंट मार्क करेंगे अब आप इसको क्या किजिए मैज किजिए ठीक है जब हम फर्स्ट पॉइंट मार्क करते हैं सेम रिडियस से तो क्या होता है यह एंगल हो जाएगा आपका करना को आता है पॉइंट मिया होता है हम एक बड़ एक को सेंटर लेते हुए और बी को सेंटर लेते वे थुरण हाफ से ज़्यादा रखते है मेरे की बाइसे हो जाए हमारे बी से ठीक है आप सेम रेडियस रखें चाहिए तरह बढ़ा भी लीजिए कोई फर्ट नहीं पड़ता है मैंने हाप से ज्यादा रहना चाहिए अब बी को सेंटर लेते हुए ठीक है दोनों का मीटिंग पॉइंट क्या है आप सो इडियनी आप सो मैसी तो यह जो एंगल आया है हमारा यह हमारा है थर्टी टीडी है यह आप से पुछा जा रहा था इसका नेम आप कुछ दे दिया सीधे ठीक है अब मेजर भी देखिए यहां से यहां मैच मिलाएंगे तो एकुरेट आ रहा है लगवा यह सिक्स्टी और यह थर्टी ठीक है अब ज्यां दिजिए हमें इसमें स्टेप्स लिखना होता है स्टेप वन स्टेप वन क्या हो जाएगा इसको जेट दिए अब ओ को सेंडर लेते हुए उसके बाद स्टेप टू ड्रो एन आर्क बी-सी-ए बी-सी-ए हमने बी-सी मतलु सी तो हमने बाद में लिया है ठीक है ड्रो एन आर्क बी-ए अफ सेम रेडियस ठीक है हमने कहके एक आर्क टूर किया बी-ए उसके बाद हम क्या करेंगे इस टिप थ्री में मैच ओ और बी-ए अपने लेंगवेज में लिखने रहता है बी-ओ-ए एंगल बी-ओ-ए उसके बी-ओ-ए उसके बाद हम क्या करेंगे बी-ओ-ए उसके बाद हम क्या करेंगे बी-ओर-सी को सेंटर लेते हैं दो आर्क ड्रो करेंगे ठीक है जो क्या करेंगे इक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे यह हमारे स्टेप फूर हो गया and we draw two arcs we draw two arcs by taking A and B as center as center that intersecting at point E at point E okay E intersecting at point E E intersecting at point E angle E O Z angle E O E O Z or A equals 30 okay we draw 20 and it is a justification I have written the steps clear okay now I second that it is 22 and half 22 and half angle draw किजिए तो 22 and half degree का क्या मतला होता है 90 का half 45 and 45 का half 22 and half तो simple है पहले हम 90 के draw करेंगे एंगल फिर हम उसको bisect करेंगे तो हमारा 45 निकलेगा फिर हम 45 को bisect करेंगे तो हमारा 22 and half होगा ठीक है आप एक day draw किजिए हमने एक red draw किया ओए ठीक है अब आप ओ को सेंटर लेते हुए ओ को सेंटर लेते हुए क्या करेंगे एक point mark करेंगे फिर इस point को सेंटर लेते हुए हम क्या करेंगे एक point mark करेंगे अब जो एंगल यहाँ पे 60 बनेगा यहाँ पे 120 बनेगा अब हम इन दों एंगल को क्या करेंगे बाइसेक्ट करेंगे, बाइसेक्ट कीजिए, इस तरीके से जो एंगल आएगा, वो एंगल हमारा क्या होगा, 90 का होगा, यहां तर कोई दिकत नहीं, यहां आमने कई वीडियो में आप बताये, यहां का एंगल हमारा होज जाएगा, 90, नेमिंग कर दिजिए, यह ए होगी है, यह आप इसको आप एक्स कर दिजिए, यह पॉइंट हमारा बी हो जाएगा, अब हम क्या करेंगे, 90 को बाइसेक्ट करेंगे, यह एंगल हमारे नाइटी जो बाइसेक्ट करते हैं, तो हमारा जो बाइसेक्ट होगा, तो हमारा एंगल क् इस पॉइंट से अब दोनों को मैच कीजिए यह जो एंगल हमारा बनेगा हमारा फॉर्टिफाइव आप इसको किस नेम दे दिए एससे एंगल हमारा बना फॉर्टिफाइव और ये पूरा बना बना नाइंटी डिगरे यहां से इफॉर्टिफाइव अब क्या खड़ेंगः 45 को क्या खड़ेंगः वाइसेक्स कर दिचे शेम प्रोसीजर्द अब हम एक अको सेंटर लेते कि उसके बाद हम सी को संडर लेते हुए अब दरों को मिला दीजे आग आग यानि यह जो एंगल अपके बना यहीं तो एंगल है हमारा 22.5 कोई डावर हो तो नहीं क्लियर है मैं एक बाद रीपीट कर देता हूँ हमने ओ एक वो आर्क लेते हुए स्वारी ओ एक वो रे लेते हुए ओ सेंटर से हमने एक आर्क ड्रो किया ठीक है उसके बाद क्या किया हमने उससे एक 90 के अगल बढ़ा है 90 के लिए क्या होता है सेम डिएस का हम दो पॉइंट मार्क करते हैं एक 60 डीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडीडी सेंटर लेते हुए फिर से अगल को byset करेंगे तब जो एंगल हमारा बनेगा वो 22.5 होगा स्टेप्स में आपको ज़्याद़ कुसे नहीं लिखना है ड्रॉ अरे वे ठीक है स्टेप 2 सॉट में लिखना हूँ draw an angle of 90 degree draw angle x o a 90 degree ठीक है पता ही कैसे draw करते है स्टेप 3 बिसेट अगल b o a या x o a बिसेट अगल x o a by taking by taking by taking by taking b and a as center our angle C.O.A step 4 it has got match O and Y O and Y यह अपने लेंगवाज में आपको लिख रहा हूँ, यह कुछ है नहीं, स्टिप 6, स्टिप 5, बिसेक्ट रेंगल, य-o-a, बाइसेक्ट, य-o-a, य-o-a, को हमने क्या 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 बाइसेक्ट कर दिया, दस, एंगल, c-o-a, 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 इकोलस 22, and half degree, form, clear है, कोई डाउट तो नहीं है यहां तक, देखिए, measurement करके देखते हैं, बिल्कुल accurate हम expecting कर सकते हैं, whiteboard पे, देखिए, level 90, 45, and 22, and half, क्या असपास है, clear है, अब जो हमारे third angle है, वो है हमारे 15 degree, 15 degree से क्या मतलब है, simply 60 का angle आप draw किजिए, और उसको bisect कर दीजिए, तो 30 का half हो जाएगा, 15 degree तो हमारा first target क्या है, हम 30 का angle draw करें, हमने 60 का किया हुआ है, तो 60 का आप bisect कर देएगे तो हमारे 30 हो जाएगे, draw किजिए, हमने क्या किया, और जेट एक rail है, ठीक है, अब O को center लेते हुए, O को center लेते हुए हम क्या करेंगे, एक arc draw करेंगे, अब गहां दीजिए, इस point को center लेते हुए, हम एक point mark करेंगे, और इस point से आप इसको match कर दीजिए, इस point करेंगे जाए, कि नेमिंग कर दीजिए, यह हो गया और यह B हो गया, तो यह जो हमारे angle यह हमारे 60 degree है, जीक है, वो center से अगर हम कोई arc लेते हैं, किसी radius का और सेव रेडियस का लेते हुए, कन लगाते हैं तो यह एक खट लगाते हैं, तो यह जो पार दीजिए दीजि B-point पे, तब जो angle बनता है, वो हमाड़े क्या हो गया, 60 degree, आप क्या करेंगा, इसको bisect कर दिए, simple है, अगर आप 60 को bisect करेंगे, तो क्या होगा, 30 मिलेगा, और 30 को bisect करेंगे, तो 15 मिलेगा, ठीक है, तो प्रभारे हमें 30 मिलेगी target है, तो आप AB को bisect कीजिए, हमने AB को बाइसेक्ट किया, मैच किजिए तो यह जाएंगल हमारा बना है यह हमारा 30 डिग्री ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहां तक हमने कहके 60 का अंगल ड्रो किया आप इसका कुछ नेविंग कर दिया, C पॉइंट हो गया हमने कहके 60 का अंगल ड्रो किया उसको फिर बाइसेक्ट किया, तो हमारा 30 अगया अब क्या करेंगे, 30 को हम बाइसेक्ट करेंगे तो हम क्या करेंगे 30 को यसेक्ट करेंगे, अगया तक यसको कीजिए यसेक्ट कोई फर्क मिपड़ता है, यहां पर बाइसेक्ट मेरा ड्रो का ड्रो का इसा बढ़ा अटा सकते है एक कट यहां लगेगा और एक कट यहां लगेगा मैच कर दीजे इसको 22.5 भी कहते हैं कोई दीकत नहीं अब आप इसके step कैसे लिखेंगे पहले तो हम इसको D कर देते हैं और आप इसका नाम दे दीजे O यह P हो गया और यह हमरे Q हो गया लिखेंगे पहले आप दीजिए स्टरण आप और आप डिकते ना स्टरण एजचे लिखेंगे बोए बोए स्टरण थो बिसक देए बिसक गुट Bicect Angle BOA, हमने क्या किया, BOA को Bicect कर दिया, such that, हमने Bicect किया, So, Angle POA, So, Angle POA, equals 30 Degree, ठीक है, यह Angle क्या होगे, 30 Degree, अब स्टिप 3, Bicect Angle COA, So, Angle DOA, हमने क्या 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 है, COA, हमने क्या क्या है, COA, इसको Bicect कर दिया, तब जो हमने DOA है, वह हमने 15 Degree है, क्लियर, कोई दिका तो नहीं, 60 बनाया है, फिर 30 Degree किया, फिर 30 को Bicect किया हो, तो हमने 15 आया है, समझ में आ गया है, क्लियर है, अब आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सब्सक्राइब करने से अपडेटिट वीडियो को आपको, जो न्यू वीडियो है, उसको अपडेट आपको मिलता रहेगा, आपको, जोड़ करने से न कीजिए, बिलते से न शचक्षव